हेलो माय दियर स्टुडेंट्स तुडेय आइम गईंग टेल यू हाव तु प्रिपेर दे प्रेक्टिकल फाइल आप इन्फिमेटिक्स प्रेक्रिक्रिक्स क्लास 12 जो भी आपने अभी तक इन्दिविज्वल प्रोग्राम्स की वीडियो देखी हैं मैंने आपको टोटल 23 वीडियो भी हैं ट्रेक्टिकल फाइल के प्रोग्राम्स के लिए जिसमें 6 वीडियो डेटा विजुलाइजेशन से हैं जिसमें आपने लाइन चार्ट बार चार्ट और हिस्टोग्राम मनाये थे आठ वीडियो आएफ गिवन फ्रॉम सीरीज एड एट वीडियो फ्रॉम डेटा फ्रेंग और एक वीडियो मैंने आपको मायेस्क्वल से दिये हैं तो आज आपको सीखना है कि इन सभी वीडियो के जो भी प्रोग्राम से उन सभी को एक साथ कंपाइल करके हम लोग प्रेक्टिकल फाइल की शकल कैसे दे सकते हैं तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखें लास तक देखेंगे तब आपको समझ आ जाएगा कि हम अपनी प्रेक्टिकल फाइल को कैसे तईया करें बोर्ड के लिए सो लेट उस बिगिन बेर सबसे पहले यहां आप देखें इसमें जो ये फाइल बनी है इसका ये कवर पेज़ है प्रेक्टिकल फाइल इन इंफिमेटिक्स प्रेक्टिसे 065 065 आपका सब्जेक्ट कूड है for the session 2020-21 यहां आपना school का monogram लगा सकते हैं इदर CBSC का लगा दिया और guided by obviously your teacher's name his designation, his her designation, submitted by your name and your roll number this is board roll number यहां blank छोड़ दे, जब board का roll number मिलेगा तब आप यहां fill up कर सकते हैं manually भी कर सकते हैं then at the bottom you can write your school name thereafter this is the certificate, this certificate will be given by your teacher who is teaching informatics practices और इसका matter accessor मिली जाता है, certificate का फिर भी मैं यहां पर आपके लिए यह video थोड़ी देर के लिए रोब देता हूं, so that you can note it down इसे pause करके भी आप note कर सकते हैं तो यह आपका this is to certify that आपका नाम आजाएगा, roll number board का जाएगा, of class 12th session 2020-21 rest of the matter as it is for your I mean certificate otherwise it may have different format also given by your teacher signature of teacher, signature of external thereafter you can start with index index कुआ तीन सेगमें इवाइग कर दिजी section A data visualization, section B python pandas and section C SQL commands तो इसमें आप एक short description दें अपनी practical problems का और उसके साथ वो problem की space number पर and then teacher's signature similarly for all problems all 23 practicals thereafter यहां एक bifurcation sheet लगा दिजी section A data visualization, put some image related to some chart etc thereafter इसके बाद आपका practical number one यहां शुरू हो जाता है put the heading practical number one यहां आप date भी डाल सकते हैं किस date को यह practical किया आपने complete फिर problem definition आप यहां लिख देजीए आपके question क्या था उस practical को करने के लिए पुरा practical का question elaborate कर देजीए फिर उसके बाद उसकी जो coding है उसे यहां पर cut paste कर दे screen printing जिसे हम screenshot कहते हैं इसको screenshot यहां लगा दे that's better क्योंकि इसमें colorful थोड़ा आपको दिखाई पड़ेगा keyword और identifiers अलग अलग आपको दिखेंगे अगर इसका आप copy paste करेंगे code तो simply black color में आएगा उसमें अगर copy paste भी कर सकते हैं लेकिन उसमें इंडेंटेशन का आपको ध्यान रखना पड़ागी जैसे यहां for eye in range this इसके बाद इतना space छुटा हुआ है इतना execution नहीं होता है तो indentation आपको disturb ना हो इसके लिए screenshot बेटर है मैंने तो जो आपकी powerpoint slides बनाई थी वीडियो के लिए उसमें से यह direct यह crop करके वहां से यहां पर paste कर दिया है word file में आप जैसा चाहें तैयार कर सकते है coding is required है so coding के बाद उसका आप output paste कर देंगे यह भी screenshot लगाया गया है crop करके अब सवाल उखता है इसी तरह से practical number two का problem definition then coding then output like that you keep on going for all problems all practicals आप सवाल उखता है कि हम इसको crop कैसे करें मान लिजे कि आपके पास यह एक program है यहां पर आपके computer में print screen होगा print screen आप press कर दीजे एक बार अब यह clipboard पर आ गया पूरा इसकी image इसे आप किसी photo editor में ले जा करके paste कर लें और वहां से cropping कर लें मान लिजे मैं simple सा photo editor आपका यह paint brush यहां पर लगाता हूं यहां पर मैंने paste कर दिया और paste करने के बाद जो portion मुझे required है उतना portion मैं यहां से crop कर लेता हूं इतना portion मैंने crop कर लिया ctrl x कर लिया अब आप word file एक खोर लिजे नई word file नया blank document और इसमें आप इसे paste कर दें जो आपको type करना है पहले type कर दीजी practical number so and so then coding heading डाल दीजे और यहां पर इसको paste कर दिया मैंने similarly remaining part फिर से crop कर दीजे फिर से paste कर दीजे इसका output आपको paste करना है इसे execute किया execute करने के बाद whatever is the output coming out उसे भी print screen किया और photo editor में ले जाकर के उसे paste किया paste करने के बाद the required area is cropped out इतना portion जो भी आपको जरूरत है उसे आपने cropping कर लिया और again you have pasted it in your practical file content ठीक है इस पर आपको border लगाना है right click format picture shadow whatever decoration small little only not I mean बहुत ज्यादा नहीं करने की जरूरत है यह थोड़ा सा आपका border बन जाएगा इस पर आप line color में भी वही color डाल दीजिए जिसका border बना रहे है suppose black हो गया यह थोड़ा सा bordering से लगेगी आपको इसी तरह से आप सभी practicals के code और output paste करते चले जाए है by specifying in the beginning practical number then problem definition then coding then I mean output जैसा की आपको इस practical file में दिखाया गया है इस तरह से आप करते चले जाए है ओके अब सवाल आता है की आप ऐसे करते चले गए all practicals have been their coding and output have been pasted now अब आपका यह mysql segment आ गया हर जगा एक bifurcation तीन segment में divide का दो section A section B section C section B आपका python pandas में यह देखे यहाँ पर एक section B लगा दिया python pandas इसके बाद python pandas के program स्टार्ट होंगे इसी तरह से आप last में mysql का program से पहले एक bifurcation sheet लगा दीजे like I have inserted here section C mysql sql commands then its monogram then sql command starts here पहले आप sql command का question लिख दीजे क्या question था and thereafter आपने जो command लिखी along with output उसका output आप crop कर लीजे इसी तरह से जैसे mysql में आप सोच रहे होंगे कि यह black में लिखा हुआ आ रहा है background इसका white आ रहा है वैसे तो normally mysql में background black रहता है और जो font होता है white रहता है उसमें problem क्या होती है कि इंक ज्यादा लगती है background में black color की इससे बचने के लिए मैं आपको बता देता हूँ go to the mysql mysql में मैंने password डाल लिया और इसका थोड़ा सा font बढ़ा लेते हैं increase the font from the properties I have done 16 okay thereafter यह आपका font थोड़ा बढ़ गया and then इसका आप properties में जा करके background change कर लेज़े colors colors में screen text black and screen background white और any other color whatever you want तो इस तरह से आपका यह mysql आ गया इसमें आपने जो भी command लिखनी है command लिखी show tables suppose यह command लिखने के बाद print screen फिर से press किया go to the photo editor or photo editor में आप इसे control भी करके paste कर दीजे required portion is to be cropped out और इसे control x से आप cut कर लिजे then go to the practical file again and जिस location पर आप चाहे वहां उसे paste कर सकते हैं like this so इस तरह से आप practical जो भी आपने जैसा मैंने लगाया हुए watermark has not to be given और इस तरह सी your practical file is ready once your practical file is ready go for printing इसे आप print कर ले और print करने के बाद इसकी spiral binding करा ले your practical file is ready get the signature done by your teacher keep the practical file aside go for preparing the project file project file की guidelines में बाद में आपको इसके लिए एक video बना के भूँगा तो अब आपकी practical file ready हो जाने पर project ready हो जाने पास आपके पास बहुत सारा time बचता है so you can focus on your theory paper out of 70 जिसमें आपको अच्छा score लेना है उस पर आप focus करके अच्छे से preparation कर सकते हैं so that's it about this video इसके बारे में मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से कैसे हम practical file create करें और उसके बाद आप last में binding करा देंगे spiral binding so अगर आप चैनल पर नए है तो photofot channel subscribe कर दें latest videos के लिए और अगर आपको practical file बनाने का तरीका समझा गया है तो अपने friends के साथ ही share करें जिससे उन्हें उनकी भी practical file ready हो जाए board exam के लिए और मेरी board exam में आपके अच्छे marks के लिए बहुत बहुत शुब कामना है thank you for watching thank you